है है लिएक सेस्ट हैं यह इंत ले को आप कैसे संट आ आया इनको इंग्लिस में कैसे करते हैं जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए पंकज इस्टिटीट आफ इंग्लिस तथा इसे ज्यादा से ज्यादा लाइप और से अपर सेंटेंस इस योर एंगर इस जेस्टिपाइब यदि कोई कुछ गलती करता है इसी गलती करता है जिसकी वज़े से नाराज़की होती है तो हम कहते हैं कि होते है वाट हैफेंड हिम नव उसे अब क्या हुआ अब उसे क्या हुआ जब हम को किसी से कोई भी टाम पूछना होता है घड़ी से तो होते हैं आपकी घड़ी में क्या बज़ा है जब कोई व्यक्ति अपने जीवन के बारे में लिखता है तो वो उसकी अपनी बायोग्राफी लिखता है तो उसको आटो बायोग्राफी बोलते हैं यदि हमको कहना है he wrote his biografic, उसने अपनी जीवनी लिखी, he wrote his biografic what about and for what, कि सिसे बारे में और क्या कई वारे हम इस प्रकार से बोलते हैं क्या आप उसे जानते हैं, मैं आपसे उसके बारे में पूछना चाहता हम तो आप बोलते हैं, what about and for what, किस बारे में पुछना चाहते हैं, और क्या पुछना चाहते हैं, जब हम किसी को कहते हैं कि हमें किसी की बुराई नहीं करना चाहिए, जब कि हमेशा हो सकी यतना से जादा प्रसंसा करनी चाहिए, तो बोलते हैं, don't speak ill of others, don't speak ill of others, दूसरों की मत चुराओ, कुछ लोग काम कर सकते हैं, लेकिन फिर भी नहीं करते हैं, ताल देते हैं, तो हम होते हैं, don't speak वर्क, यानि काम से जी मत चुराओ, there are different unique things in this world, and waterfall is one of them, संसार में बहुत अच्छे चीज़े हैं, उन में से जल प्रपाद जो होते हैं, waterfall होते हैं, वो भी आमारी प्रक्रती की सुंदरता में, चार चांद दगाते हैं, तो हम यह कहना चाहते हैं, कि क्या आपने कभी जल प्रपाद देखा है, किसी से पूछना चाहते हैं, तो बोले के, have you ever seen waterfall, have you ever seen waterfall, जब कोई चीज़ काम आप करते रहते हैं, और चाहते हैं, कि दूसरों की मदद करते हैं, फोड़े सी मदद देना चाहते हैं, इंग्लिस में बोलते हैं, lend me a hand please, lend me a hand please, मतलब जरा हांत लगाना, जरा हांत लगाना, I know you have done it, जब कभ हैं, तो आप बोलते हैं, I knew, मैं जानता था, you have done it, तुमने ये किया है, so dear friends, if you practice these kind of sentences, then you would have a lot of vocabulary and what do you want to speak in Hindi, that will come in English, so practice these sentences again and again by reading, by writing or by listening, I hope कि आपको इस प्रकागे ये sentence पसंद आया होंगे, यदि पसंद आया हों तो इन्हें जादा से जादा लाइक करिए, शेर करिए, और यदि आप चैनल के लिए नए हैं, तो प्रीजे से सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेश करिए, ताकि इस प्रकागे वीडियो जब भी अप्लोड हो, तो उनका नोटिफिकेशन आप तर पहुंच सके, thank you for watching,